ओके अलो फ्रेंट कैसे हो आप सब में हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेस यूट्यूब चैनल जो आज का हमारा टोपिक होए डिविडेंट के बारे में तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में पूरा डिविडेंट के बारे में और अभी तक आपने हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए तो यह क्या है कि डिविडेंट के रूप में तो यह क्या है कि डिविडेंट एसा दख्किन मतलब त्या ही नहीं है कि सब को देना ही है सभी कंपनी देती है कोई कोई कंपनी देती है मतलब जो बड़ी मोश्ट ओपली यह annual general meeting जो IGM meeting बोलते हैं उसमें या announce होटा है तो इसमें बताते हैं मतलब जो IGM में जिस दिन यह declaration होता है वो उसकी dividend declaration date हो जाते हैë जिस दिन ये डिकलेर हुआ था बाद में आता है रेकोड डेट तो रेकोड डेट जो है वो most important है मतलब अगर आपके मतलब आप अगर रेकोड डेट के दिन अगर जो कंपनी का registration होता है मतलब रेकोड डेट के दिन जितने मतलब shareholder उसमें register होंगे उतने कोई क्या है कि dividend मिलेगा मतलब रेकोड डेट important है लेकिन क्या है कि रेकोड डेट में आपका नाम अगर है तो मतलब आप dividend के मतलब मिल सकता है अगर आपका नाम रेकोड डेट में नहीं है तो आपको नहीं मिल सकता है record date मतलब क्या होता है कि 20 दिन, मतलब 20 दिन record date company ने रखिये, उस दिन आपका नाम company के share holding pattern में होना चाहिए, तभी आपको dividend मिलेगा तो record date मतलब क्या है कि जो भी company है, उसके record में आपका नाम होगा, तभी आपको dividend मिलेगा, बात में आता है ex debt या ex dividend इसमें क्या होता है कि यह अपने क्या है, कि share holding pattern में जो आपका नाम है, उससे मतलब कब आपको लेना है, मतलब अगर आपको share holding pattern में अपका नाम रजिस्टर करवाना है, मतलब आपको only dividend के लिए देख रहे हो, तो आप क्या करेगे कि अपने ex dividend date आपको purchase करने आपड़ीगा, मतलब यह date AC है, जो आपको बताती है कि अगर आप इससे पहले purchase कर रहे हो, तो आपको क्या की dividend मिलेगा, नहीं तो अगर आप ex dividend date के दिन भी purchase करे हो, या उसके बाद purchase करे हो, तो आपको dividend नहीं मिलेगा, भले वो dividend date मतलब दो दिन बाद हो, तो मतलब आपको जो भी dividend के लिए आप apply कर रहे हो, तो आपको पहले ex dividend date से पहले आपको मतलब जो share है, वो purchase करने होंगी, और जो यह ex dividend date है, वो मतलब क्या होता है, record date से एक दिन पहले होती है, तो क्या है कि सब भी मतलब को पता चले कि ex date से पहले हमें purchase कर लेना है, क्योंकि हमारे इंडिया में T plus 2 date के हिसाब से जो work होता है, मतलब क्या होता है, अगर आज आपने कोई लिया है, तो अगर आपने रखते हो, तो दो दिन बाद वो आपको क्या है कि share rolling pattern में आप उसके add होगे, तो अगर आपको record date में नाम चाहिए, तो आपको दो दिन पहले add करना पड़ेगा, तो जो ex date है, वो एक दिन पहले आती है, मतलब मान ले थे कि आपने 18 तारिक record date रखी हुए company ने, तो आपकी ex date, अगर holiday नहीं है, तो 17 होगी, तो आपको क्या होगा, 17 से पहले उसको purchase करना पड़ेगा, तभी आप dividend को मतलब ले जा सकते हो, मतलब अपने bank account में आएगा dividend वही, बाद में last में आता है dividend payout date, मतलब जीस दिन आपको dividend मिलेगा, मतलब आपके bank account में जीस दिन आएगा वह date, मतलब जीस दिन आपको dividend मिलेगा, उसको बोलते है dividend payout date, तो in simple sub में एक बार point reverse करा देता हूँ, dividend क्या होता है, dividend यह होता है कि company अगर profit करें, अगर profit नहीं करें, तो भी कभी कभी company देती है, तो मतलब कमपनी अपने profit में से थोड़ा percentage के आए कि shareholder को दे, मतलब उसके साथ share करें, उसको dividend बोलते है बाद में आता है dividend declaration date मतलब जीस दिन dividend जो अपनी general meeting होती है उसमें dividend की बात होती है, मतलब देना है या नहीं, अगर देना है तो उस दिन वो देते हैं, मतलब बोलते हैं करते हैं, उसको बोलते हैं dividend declaration date, मतलब उस दिन dividend declare हुआ था, बाद में आता है record date, record date क्या होती है कि जो company की shareholder pattern है, उसमें आपका नाम है या नहीं, तो जीस दिन record date होगी, उस दिन अगर आपका नाम company के record book में होगा, तो आपको dividend के money राये की, मतलब आपको dividend मिल सकता है, बाद में आता है ex dividend date, ex dividend date क्या है, कि यह आपको बताता है कि आपको इस से पहले अगर आपने share purchase किया है, तो आप dividend में record book में आपका नाम होगा, और आप बाद में dividend के लिए ले सकता हुँ, मतलब dividend आपको मिल सकता है, बाद में आता है dividend payout debt, जो होता है कि जिस दिन आपको dividend मिले, मतलब ने bank account में आपको dividend मिले मैं इसा मानता हूँ कि आपके मन में जो भी query थी dividend के related, यह इस वीडियो को देखने के बाद soul हो गई होगी अगर नहीं soul होगी, कुछ और भी जानना है, तो आप हमें comment box में comment करते के बताए कि मेरे को यह query है और भी यह query है, तो हम उस पे वीडियो बताएंगे, या हो सके छोटे query है तो हम comment में आपको reply देखें, बता देंगे, यह सब होता है उसमें, और यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगे हो, तो प्लीज यारो like, comment and subscribe करना बिलकुल मत बुलिएगा, अगर आप like, comment करोगे तभी तो हमें क्या है कि एक अच्छी वाली motivation मिलेगे, और वेसे वीडियो आगे लेके आएंगे, चो चल यह मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए टटा, गुडबाई, जाई हीन